Hey guys welcome to MyOnlineCA मेरा नाम है देव। सो गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं shop establishment online registration के बारे में। जी हाँ, तो देखिए जो shop Establishment Registration होता है वो आखिर होता क्या है, कब इसके लिए अप्लाई किया जाता है, कैसे अप्लाई किया जाता है, किन सिचुएशन के अंदर आपको अप्लाई करना है, क्या क्या documents की रिक्वायरमेंट रहेगी, कैसे अप्लाई करेंगे, सारी चीज़ें जानने को मिलेगी आपको एक ही वीडियो के अंदर। इस वीडियो को शुरू करने से पहले बताना चाहूँगा, अगर आप अपने एरिया या स्टेट के अंदर अपनी shop का लाइसेंस निकलवाना चाहते हैं और इस जिसके लिए आप अपनी किसी भी एक्सपर्ट के थ्रू हेल्प लेना चाहते हैं, हमारे थ्रू हेल्प लेना चाहते हैं, लिंक जो है आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सो गाइस सबसे पहले हम लोग बात करते हैं आखिर जो shop Establishment Registration होता है वो आखिर होता क्या है। तो देखिए इंडिया के अंदर आप जब भी कोई फिजिकल shop या कोई भी बिजनेस स्टार्ट करते हैं, कहीं पे भी करते हैं, तो बेसिकली आपको जो है कुछ यहाँ पे लीगल रजिस्ट्रेशन की यहाँ पे रिक्वायरमेंट रहती है अपने बिजनेस को चलाने के लिए। साथ में गाइस ये जो शॉप लाइसेंस होता है ये बेसिकली लोकल लाइसेंस भी यहाँ पे कहलाता है। नॉर्मली क्या होता है, जब भी यहाँ पे कोई shop ओपन करता है, तो अगर एज ए मैं प्रोप्राइटरशिप फर्म बात करूँ तो मान लीजिए वो shop act license के लिए अप्लाई कर सकता है, जिसको shop Establishment भी यहाँ पे बोला जाता है। मान लीजिए वो जीएसटी के लिए भी अप्लाई कर सकता है, एफएसआई, आईसी कोड, ट्रेडमार्क के लिए भी अप्लाई कर सकता है। लेकिन अगर मैं बात करूँ जीएसटी हो गया, तो मान लीजिए अगर उसकी टर्नओवर इतना ज़्यादा नहीं है, अभी जस्ट रिसेंटली उसने बिजनेस शुरुआत की है अपनी, अभी बेसिकली यहाँ पे उसने shop जस्ट ओपन की है, तो गाइस सबसे अगर मैं बेस्ट सिनेरियो के केस में बात करूँ तो शॉप एक्ट जो लाइसेंस होता है वो सबसे यहाँ पे बेस्ट लीगल एंटिटी सर्टिफिकेट माना जाता है। कहते हैं यहाँ पे shop act license जो है इशू कौन करता है, तो देखिए ये जो इशू करने वाला आ, होता है बेसिकली आपका लोकल म्यूनसिपल पार्टी हो गया, या फिर हर स्टेट के अंदर एक लेबर डिपार्टमेंट होता है, हर स्टेट का स्टेट का जो अलग होता है वो बेसिकली यहाँ पे इसको इशू करता है। तो अल्टीमेटली जो shop act license के जितने भी रूल्स और रेगुलेशन होते हैं वो यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट बेसिकली यहाँ पे कंट्रोल करती है, सेंट्रल गवर्नमेंट का इसके अंदर कोई भी हाथ नहीं होता है। वहीं पे अगर मैं बात करूँ जीएसटी के अंदर आईसी कोड हो गया, एफएसआई लाइसेंस हो गया, तो वहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ जो है यहाँ पे इन्वॉल्व रहती है, लेकिन जो shop act license है उसके अंदर पूरा कंट्रोल आपका स्टेट गवर्नमेंट का रहता है। इस बात करते हैं आखिर shop act license के अंदर मेंशन क्या होता है, तो ये देखिए आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, ये एक महाराष्ट्र का shop act license है, सैंपल कॉपी है। तो गाइस यहाँ पे बेसिकली क्या होता है, shop act license में आपका date of the registration mention होता है, साथ में जो हर स्टेट का जो shop act license होता है उसके अंदर एक रिन्यूअल की डेट भी दी होती है, क्योंकि जो shop act license होता है वो कभी भी लाइफ टाइम के लिए यहाँ पे वैलिड नहीं होता है, आपको हर साल उसको यहाँ पे रिन्यू कराना पड़ता है। तो जब आप अप्लाई करते हैं तब आप तीन साल के लिए, पाँच साल के लिए एक साथ अप्लाई कर सकते हैं, वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसकी एक यहाँ पे रिन्यूअल डेट भी जो है मेंशन होती है। साथ में गाइस यहाँ पे शॉप ओनर का फोटोग्राफ मेंशन होता है उसके बिजनेस और बैनर नेम के साथ में, जहाँ पे भी उसकी shop है सिचुएटेड है तो उसकी एक पूरी फोटो यहाँ पे जो है लगी होती है। साथ में गाइस उसका ट्रेड नेम भी मेंशन होता है कि मान लीजिए आप जो भी shop का नाम रख रहे हैं एज ए प्रोप्राइटरशिप फर्म, आप जो भी अपनी shop का नाम रखना चाहते हैं वो नेम भी यहाँ पे जो है shop एक्ट लाइसेंस के अंदर यहाँ पे मेंशन होता है। प्लस इसका सबसे ज़्यादा हेल्पफुल ये भी रहता है कि जब भी आपका shop का नाम मेंशन होगा shop एक्ट लाइसेंस के अंदर, तो उसकी बेसिस पे आप किसी भी बैंक के अंदर जाकर एक करंट अकाउंट भी यहाँ पे ओपन करवा सकते हैं। साथ में गाइस इस shop एक्ट लाइसेंस के अंदर आपका जो स्टेट गवर्नमेंट होगा उसने पहले से डिसाइड कर रखा होता है कि वीकडे के हॉलीडेज वगैरह कितने होंगे, जो टाइमिंग रहेगा यहाँ पे जो लेबर्स का वो कितना रहेगा, तो वो सारे जो रूल्स और रेगुलेशंस है वो सारे यहाँ पे shop एक्ट लाइसेंस के अंदर ही यहाँ पे मेंशन होते हैं। अब गाइस मैं बार बार यहाँ पे इसको shop एक्ट लाइसेंस कह रहा हूँ, लेकिन गाइस कुछ स्टेट के अंदर इसको डिफरेंट नाम से भी यहाँ पे बुलाया जाता है। जैसे अगर मैं महाराष्ट्र की बात करूँ तो वहाँ पे अधिकतर लोग इसको यहाँ पे गुमस्ता लाइसेंस बोला करते हैं। तो गुमस्ता लाइसेंस अगर मैं बात करूँ तो वो होता है एक तरह से shop एक्ट लाइसेंस ही है, लेकिन महाराष्ट्र के अंदर उसको एक अलग नाम दे दिया गया है। वहीं पर अगर गाइस मैं गुजरात की बात करूँ तो वहाँ पे उसको गुमसधरा लाइसेंस बोलते हैं। कोलकाता की बात करूँ तो वहाँ पे केएमसी का ट्रेड लाइसेंस चलता है। बैंगलोर की बात करूँ तो वहाँ पे बीबीएमपी का ट्रेड लाइसेंस चलता है। तो आप देख सकते हैं हर स्टेट के अंदर कोई ना कोई अलग नाम आपको मिलेगा, लेकिन अल्टीमेटली घुमा फिरा के वो आपका एक shop एक्ट लाइसेंस ही यहाँ पे कहलाता है। इस बात करते हैं कि जो shop एक्ट लाइसेंस होता है उसको अप्लाई करने के लिए किन documents की रिक्वायरमेंट होती है। तो पहली चीज़ आपका बेसिक के वाई सी होगा, जैसे कि पैन कार्ड और आधार कार्ड हो गया, वो तो चाहिए ही चाहिए। साथ में गाइस मेन इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, बिजनेस का एड्रेस प्रूफ डॉक्यूमेंट। तो गाइस जहाँ पे भी आपकी shop वगैरह सिचुएटेड है या जहाँ पे भी आप बिजनेस रन कर रहे हैं तो वहाँ का आपको बेसिकली इलेक्ट्रिसिटी बिल कॉपी लगाना पड़ेगा। साथ में अगर इलेक्ट्रिसिटी बिल कॉपी जो किसी और अदर पर्सन के नाम पे, तो आपको एक नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी यहाँ पे चाहिए होगा। उसके अंदर ये लिखा होना चाहिए कि उस बंदे को जो है यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है कि इस एड्रेस के ऊपर आप shop एक्ट लाइसेंस ले रहे हैं। साथ में एक और चीज़ गाइस कि ज़रूरी ये नहीं है कि आपका जो बिजनेस एड्रेस प्रूफ है वो कमर्शियली यहाँ पे होना चाहिए। आप अपना जो रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है उसका भी एड्रेस प्रूफ लगा सकते हैं, लेकिन शर्तें वो है कि आप यहाँ पे वर्क फ्रॉम होम कर रहे हो या फिर लेट सपोज आपका जो काम है वो आप यहाँ पे अपने घर से शुरुआत कर रहे हो। साथ में गाइस कई बार आपको बैनर के साथ में shop की इमेजेस वगैरह भी जो है लगानी पड़ती है, कुछ स्टेट के अंदर ये कंपलसरी है। साथ में गाइस कुछ स्टेट के अंदर कुछ सपोर्टेड documents भी आपको एडिशनल लगाने पड़ते हैं। जैसे मैं राजस्थान की बात करूं तो यहाँ पे एक बीआरएन करके एक सर्टिफिकेट चलता है, बिजनेस रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, तो वो आपको लगाना पड़ता है। कई स्टेट के अंदर ये प्रोफेशनल टैक्स वगैरह भी हो सकता है, तो उसका सर्टिफिकेट भी आपको लगाना पड़ सकता है। इस बात करते हो कि बेनिफिट्स क्या है shop एक्ट लाइसेंस अप्लाई करने के लिए। तो देखिए पहली चीज तो ये आप अपना बिजनेस सिंपली यहाँ पे चला सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपके जितने भी स्टेट के रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं वो सारे आपके ऊपर एप्लीकेबल हो गए। तो गाइस आपके ऊपर कोई भी गवर्नमेंट का फाइन या पेनल्टी नहीं लगेगा अगर आपके पास में shop एक्ट लाइसेंस रहेगा तो। सेकेंड थिंग ये गाइस, shop एक्ट लाइसेंस के थ्रू आप किसी भी बैंक के अंदर जाकर अपना एक करंट अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। ये करंट अकाउंट आपके पर्सनल नाम पे नहीं बल्कि आपका जो shop का नाम होगा या आपका जो ट्रेड का नाम होगा उसके नाम के ऊपर ओपन होगा। एवन गाइस कई लोग जो जीएसटी वगैरह अप्लाई नहीं करते, मान लीजिए उनको रिक्वायरमेंट नहीं है, फैसल लाइसेंस की रिक्वायरमेंट नहीं है, अपना बिजनेस जब शुरुआत की है तो अधिकतर केस में वो shop एक्ट लाइसेंस के बेसिस पे ही यहाँ पे करंट अकाउंट ओपन कर लेते हैं। अब गाइस बात करते हैं कि प्रोसीजर क्या है shop एक्ट लाइसेंस को अप्लाई करने का। तो देखिए दो टाइप के प्रोसीजर है, एक बेसिकली ऑनलाइन है, एक ऑफलाइन है। ऑनलाइन के अंदर क्या है, केवल कुछ स्टेट है जिन्होंने अपना प्रोसेस जो है यहाँ पे ऑनलाइन कर रखा है। वहाँ पे क्या होता है, उनकी एक रेस्पेक्टिव वेबसाइट होती है, वहाँ पे आपको लॉगिन करना पड़ता है, आपको कई सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड करने पड़ते हैं और उनका एक फीस होता है, वो आपको पेमेंट जो है ऑनलाइन ही करना पड़ता है। तो जैसे आप पेमेंट वगैरह कर देते हैं उसके बाद में आपकी एप्लीकेशन यहाँ पे वेरीफाई की जाती है। कई स्टेट के अंदर फिजिकल वेरिफिकेशन भी पॉसिबल होती है, उसी के बाद में यहाँ पे जो है आपको ऑनलाइन जो है सर्टिफिकेट मिल जाता है। ऑफलाइन की बात करूं गाइस तो आपको सिंपली अपने जो स्टेट का लेबर डिपार्टमेंट होता है वहां पे जाना पड़ता है फिजिकली, वहां पे आपको सिंपली फॉर्म वगैरह फिलअप करना पड़ता है, वहां पे डॉक्यूमेंट सबमिट करने पड़ते हैं और सिंपली आपको एक फिजिकल सर्टिफिकेट मिलता है जिसके ऊपर ठप्पा लगा होता है। चलिए गाइस, यहाँ पे मैं आपको कुछ स्टेट का जो है आइडिया दे देता हूँ ताकि आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं उसका आप यहाँ पे शॉपिंग लाइसेंस अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे मैं सिंपली जो है सबसे पहले महाराष्ट्र से स्टार्ट करता हूँ। तो देखिए महाराष्ट्र के अंदर दो वेबसाइट है, एक आपले सरकार है और एक जो है एम सी जी एम है, जो बॉम्बे बेसिकली म्युनिसिपल पार्टी का जो है वेबसाइट है। तो गाइस अगर आप लेट सपोज बॉम्बे मुंबई से बिलोंग करते हैं तो आपको एम सी जी एम की वेबसाइट के ऊपर जाना है, वहाँ पे आपको अपनी एप्लीकेशन फिलअप करनी है, डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड करने हैं, चालान सबमिट करना है और उसके बाद में आपका जो सर्टिफिकेट है वो भी यहाँ पे ऑनलाइन जनरेट होगा। लेकिन लेट सपोज अगर आप कोई अदर डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, जैसे थाने वगैरह हो गया, पुणे वगैरह हो गया, तो आपको आपले सरकार की वेबसाइट के ऊपर जाना पड़ेगा और वहाँ पे आप जो है अपना सर्टिफिकेट जो है यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस दोनों के अंदर यहाँ पे प्रोसेस सेम है, प्लस एम सी जी एम की जो साइट है और आपले सरकार की जो साइट है, दोनों के ऊपर ही मैंने एक सेपरेट डेडिकेट वीडियो बना रखा है जिसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा। इसके अलावा गाइस अगर मैं दिल्ली की बात करूँ तो दिल्ली का प्रोसेस भी यहाँ पे ऑनलाइन है, उनका भी पूरा ऑनलाइन वेबसाइट दिया हुआ है, वहाँ पे आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन वगैरह कर सकते हैं। और यहाँ पे तो ये सेल्फ सेल्फ असेसमेंट के बेसिस के ऊपर अवेलेबल है, जहाँ पे सिर्फ आपको इन्फॉर्मेशन वगैरह डालनी पड़ती है और वो इंस्टेंटली बेसिकली आपका सर्टिफिकेट निकाल के दे देता है। वहीं पे गाइस अगर मैं राजस्थान की बात करूँ तो राजस्थान का भी जो है पूरा ऑनलाइन वगैरह प्रोसेस है, वहाँ पे आपको कई सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड करने पड़ते हैं और उनका पूरा एक स्टैंडर्ड जो है उन्होंने प्रोसेस दिया हुआ है कि स्टेप वन में ये करना है, स्टेप टू में ये करना है। तो आपको कोई भी वीडियोस वगैरह भी देखने की जरूरत नहीं है, ईजिली खुद भी आप, आप यहाँ पे जो है अप्लाई वगैरह कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस अगर मैं हरियाणा की बात करूँ तो हरियाणा का भी जो है ऑनलाइन प्रोसेस है, इनका भी पूरा डेडिकेट एक वेबसाइट बना हुआ है जिसके थ्रू आप लेबर डिपार्टमेंट की साइट के ऊपर जाकर यहाँ पे shop act license अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस अधिकतर आपने नोटिस किया होगा कि जो shop act license है वो आपको लेबर डिपार्टमेंट की वेबसाइट के ऊपर ही मिलता है। तो अगर लेट सपोज अगर आपका स्टेट का नाम अगर इस लिस्ट में मैंने अगर नहीं बताया है तो सिंपली आप यहाँ पे अपनी जो रेस्पेक्टिव स्टेट है उसकी लेबर डिपार्टमेंट की वेबसाइट के ऊपर जा सकते हैं, वहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं कि मेरे स्टेट का shop act license यहाँ पे ऑनलाइन प्रोसेस है या नहीं है। अगर नहीं है तो सिंपली आप अपने लेबर डिपार्टमेंट को विजिट कीजिए, वहां पे सिंपली आप जो है अपना shop act license निकलवा सकते हैं। गाइस अब आपको यहाँ पे पूरा समझ में आ गया होगा कि जो shop act license होता है वो यहाँ पे किस तरह से एप्लीकेबल होता है और किस तरह से आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। So guys hope you like this video. अगर आपको कोई भी कंसल्टेंसी चाहिए या कोई भी आपके प्रश्न है, सवाल है, तो आप सिंपली यहाँ पे कमेंट बॉक्स के अंदर मेंशन कर सकते हैं। Thank you guys, thank you very much.